मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, सर्दी का मौसम अब जाने को है, बसंद के मौसम ने हम सब के जीवन में दस्तक दे दी है, पत जड़ के बाद पैड़ों में नए पत्ते आने लगते हैं, फूल खिलते हैं, बाग भगीचे हरिबरे हो जाते हैं, पक्षियों का कल्रव मन को भाने लगता है, फूल ही नहीं, फल भी पैड़ की शाखाओं पर खिली धूप में चमकते नजराते हैं, ग्रिश्म रूतू के फल आम के मंजर बसंत महीं दिखने लग जाते हैं, महीं खेतों में सर्सों के पीले फूल किसानों को उमीदे बंधाते हैं, टेशू या पलास के सुर्ख फूल हुली के आने का संकेत करते हैं, अमिर खुश्रों ने मौसम के इस बड़लाव की पलों का बड़ा मज़ेदार बढ़न किया है, अमिर खुश्रों ने लिखा है, फूल रही, सर्सों सकल बन, अम्बबा फुटे, टेशू फुले, कोयल बोले डार डार, जब प्रकृति खुश्रामा होती हैं, मौसम सुहना होता है, तो इनसान भी इस मौसम का पूरा लुप्ट उठाता है, वसंत पंच्मी, महाशिवरात्री और होली का त्योहार, इनसान के जिवन में खुश्यों के रंग डालता है, प्रेम भायचारा मानवता से ओध प्रोत वातावर में हम, आखिरी महने फ्यालगुन को बिदा करने वाले हैं, और नए मास्चेत्र का स्वागत करने को तयार बैठे हैं, वसंत रूतू, इनी दो महिनों का तुसे योग है, मैं सबसे पहले तो देश के लाखो नागरिकों का इस बात से आभार वेक्त करता हूं, कि मन की बात के पहले, जब मैं सुझाव मांगता हूं, ठेर सारे सुझाव आते हैं, नरेंद्र मोदियप और ट्वीटर पर, फेस्बुक पर, डाक से, मैं इसके लिए सबका आभारी हूं, मुझे सोभा जालान, उन्होंने नरेंद्र मोदियप और लिखा है, कि बहुत सारी पबलिक, इसरों की उपलद्धियों के बारे में, एवेर नहीं है, और इसलिए उन्होंने कहा है कि, मैं 104 सेटिलाइस के लॉंच और इंटरसेप्टर मिसाइल के बारे में, कुछ जानकारी दूँ, सोभा जी आपका बहुत बदाभार, इस भारत के गर्व की मिसाल को आपने याद किया, चाए गरिवी से निबटना हो, बिमारियों से बचना हो, दुनिया से जुड़ना हो, ज्यान, जानकारियां पहुंचाना हो, टक्नोलोजी ने विज्यान ने अपनी जगाद दर्ज करा दी है, 15 फरवरी 2017, भारत के जीवन में गवरोपुर्ण दिवस है, हमारे वईज्यानिकों ने विश्व के सामने भारत का सर गर्व से उंचा किया है, और हम सब जानते हैं कि इस्तरों ने कुछ वर्षों में कई अभुत्पूर्व मिशन को सफलता पूर्वक पोर्ण किये हैं, मंगल गरह पर, मार्स मिशन, मंगल यहन, प्रेजने की काम गया अभी के बाद, अभी पिछले दिनों इस्तरों ने अंतरिक्ष के ख्षेत्र में एक विश्व रेकॉर्ड बनाया, इस्तरों ने मेगा मिशन के जरिये एक साथ विभिन्द देशों, जिसमें अमेरिका, इसराइल, कजगिस्तान, निदर लेंड, स्विजल लेंड, युएई और भारत भी, एक सो चार सेटलाइट्स अंतरिक्ष में सफलता पूर्वक लांच किये, एक साथ 104 सेटलाइट्स को अंतरिक्ष में भेज कर इतिहास रचने वाला भारत दुनिया का पहला देश बन गया, और ये भी खुशी की बात है कि हल लगातार 38 पी एसल वी का सफल लांच है, ये नकेवल इस रो के लिए बलके पूरे भारत के लिए एक आतिहासी को प्लब्दी है, इस रो की ये कास्ट इफेक्टिव, एफिशन स्पेस प्रोग्रेम सारे दुनिया के लिए एक अजूबा बन गया है, और विश्वर ने खुले मन से भारत के वैज्ञानिकों की सफलता को सराहा है, भावयो बहनों, इन 104 सेटलाइट्स में एक बहुती महत्वपूर्ण है, कार्टो सैट 2D, ये भारत का सेटलाइट है, और इसके माध्यम से खीची हुई तश्वीरों, समसाधनों की मैपिंग, इंफास्रक्चर, विकास का आकलन, अर्बन डेवलप्मेंट के प्लानिंग के लिए उसकी बहुत मदद मिलेगी, खास करके मेरे किसान भाई बहनों को, देश में जो सभी जोर स्रोत है, वो कितना है, उसका उपयोग कैसे हो सकता है, क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, इन सारे विश्यों पर, ये हमारा नया सेटलाइट, कार्टो सैट 2D, बहुत मदद करेगा, हमारी सेटलाइट ने जहाते ही कुछ तस्वीरे भेजी हैं, उसने अपना काम सुरू कर दिया है, हमारे लिए ये भी खुशी बात है कि इस सारे अभ्यान का नेत्रुत्व, हमारी युवा वैज्यानिक, हमारी महिला वैज्यानिक उन्होंने किया है, युवाओं औ को बहुत बढ़ाई देता हूं, आम जनता के लिए, राष्ट की सेवा के लिए, अंतरिक्ष विग्यान को लाने के अपने अब्जेक्टिवों बेसदाय बना रखा हैं, और नीत नए नए किर्तिमान भी वो रचते जा रहे हैं, हमारी इन वैज्यानिकों को, उनकी पूरी कीम को, हम जीतनी बधाईयां दे, उतनी कम है, सोभाजी ने एक और भी सवाल पूछा है, और वो है, भारत की सुरक्षा के सबंद में, भारत ने बहुत बड़ी सिद्धी प्राप्त किये उसके भीशे में, इस बात की जादा भी चर्चा नहीं हुई है, लेकिन सोभाजी का द्यान गया इस महत्पपून बात पर, भारत ने रक्षा के क्षेत्र में भी बैलेस्टिक इंटरसेप्टर मिसाइल का सफल परिक्षन किया है, इंटरसेप्शन टेक्नलोजी वाले इस मिसाइल ने अपने ट्राइल के दोरान, जमीन से करीब करीब सो किलोमेटर की उचाई दुश्मन की मिसाइल को धेर करके सफलता अंकीत कर दी, सुरक्षा के खेत्र में ये बहुत ही महत्पपून सिद्धी हैं, और आपको जान करके खुशी होगी, दुनिया के मुश्किल से चार या पांच ही देश हैं कि जिने ये महारत हासिल है, भारत के वग्यानिकों ने य इसकी ताकत यह है कि अगर 2000 किलोमेटर दूर से भी भारत पर आक्रमन के लिए कोई मिसाइल आती हैं, तो ये मिसाइल अंत्रिक्ष में ही उसको नश्ट कर देती हैं, जब नई टेक्नोलोजी देखते हैं, कोई नई वज्ञानिक सिद्धी होती हैं, तो हम लोगों को आनंद होता है, और मानोजीवन की विकास यात्रा में जिग्यासा ने भहुत एहम भूमी का निभाई हैं, और जो विशिष्ट बुद्धी प्रतिभा रखते हैं, वो जिग्यासा को जिग्यासा के रूप में ही रहने नहीं देते हैं, वो उसके भीतर भी सवाल खड़े करते हैं, नई जिग्यासा ही खोचते हैं, नई जिग्यासा ही पादा करते हैं, और वही जिग्यासा नई खोच का कारल बन जाता है, वे तब तक चैन से बैठते नहीं, जब तक उसका उत्तर न मिलें, और हजारों साल का मानव जीवन की विकास यात्रा का अगर हम अवलोकन करें, तो हम कह सकते हैं कि मानव जीवन की इस विकास यात्रा का कहीं पुर्णविराम नहीं है पुर्णविराम असंभव है ब्रह्मान को सुरुष्टी के नियमों को मानवी के मन को जानने के प्रयास निरंतर चलता रहता है नया विज्ञान नई टेक्नोलोजी उसी में से पैदा होती ह और हर टेक्नोलोजी हर नया विज्ञान का रूप एक नए यूग को जन्म देता है मेरे पैरे नवजवानों जब हम विज्ञान और विज्ञानिकों के कठीन प्रिसम की बात करते हैं तो कई बार मैंने मन्वी की बात में इस बात को कहा है कि हमारे युवा पीड़ी का पीडियों के जीवन में एक स्थाई बर्लाव का कारण बनता है मातमा गांधी कहां करते थे no science has dropped from the skies in a perfect form all sciences develop and are built up through experience पुछ बापु ने ये भी कहा था आव नथिंग बट प्रेइस पर जील इंडिस्टी और सेक्रिफाइस दह्त हैव अनिमेटेट थे मोडन साइंटिस्ट इन परशूट आप्टर टूट विज्ञान जब जन सामान्य की आवश्यक्ताओं को ध्यान में रख करके उन सिधान्तों का सहज उप्योग कैसे हो उसक सामान ने मानवी के लिए तो वही सबसे बड़ा महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है पिछले दिनों निति आयोग एवं भारत के विदेश मंत्राले ने चाउद्वे प्रवासी भारती दीवस के समय एक बड़ी युनीक प्रकार की कंप्पूटिशन की योजना की थी समाज उप्योगी इनोवेशन को इनवाइट किया गया ऐसे इनोवेशन को आइडेटिफाय करना शोकेश करना लोगों को जानकारी देना और ऐसे इनोवेशन जन सामान ने के लिए कैसे काम आये मास प्रोडक्शन कैसे हो उसकी कामर्शियल यूटिलाइजिशन कैसे हो और मैंने जब उसे देखा तो मैंने देखा कि कितने बड़े महत्वपुन काम की है जब सब एक इनोवेशन मैंने देखा जो हमारे गरीब मच्छवारे भाईयों के लिए बनाये गया है एक सामान ने मोबाईल एब बनाई है लेकिन उसकी ताकत इतनी है कि मच्छवारा फिशिंग के लिए जब जाता है तो कहां जाना सबसे ज़्यादा फिश जो अच्छा कहां पर है, हवा की दिशा क्या है, स्पीड क्या है, लहरों के उचाई कितनी है और इसे हमारे मच्वारे भाई बहुती कम समय में जहां अधिक मचलिया है वहां पहुँच करके अपना अर्थ उपारजन कर सकते हैं कभी-कभी समस्या भी समाधान के लिए विज्ञान की महत्ता को प्रदर्शित करता है मुंबई के अंदर 2005 में भहुत बारिश हुई फ्लड आया समंदर में भी भरती आ गई और बहुत परिशानिया हुई और जब कोई भी प्राकुर्तिक संकट आता है तो सबसे पहले संकट गरीब को आता है दो लोगों ने बड़े मन से इसमें काम किया और उन्होंने एक ऐसे मकान की रचना को विक्सित किया जो ऐसे संकट से घर को बचाता है घर में रहने वालों को बचाता है जल भराव से भी बचाता है वाटन बॉर्ण डिसीज से भी बचा सकता है खर बहुत सारे इनोवेशन से कहने का तात पर यह है कि समाज में देश में इस प्रकार की भूमिका के लोग बहुत होते हैं और हमारा समाज भी तो technology driven होता जा रहा है व्यवस्ता ही technology driven होते जा रही है एक प्रकाश िधि टेक्नोलोजी हमारे जीवन का ァभिन अंग बन रहा है पिछले दिनों डिजी धन पर बड़ा बल दिखाई दे रहा है दीरे दीरे लोग नगत से निकल करके डिजीटल करंसी के तरफ आगे बढ़ रहे हैं भारत में भी डिजीटल ट्रांजेक्शन बहुत तेजी से बढ़ रहा है खास करके UAPD अपने मुबाइल फोन से ही डिजीटल पेमेंट की हादी बनती जा रही है ये शुप संकेत मानता हूँ मैं हमारे देश में पिछले दिनों लकी ग्रहा के योजना डिजी धनव्यापारी योजना उसको भारी समर्थन मिला है करीब करीब दो मेने हो गए हैं प्रती दीन 15,000 लोगों को 1000 रुपय का इनाम मिलता है और इन दोनों स्कीमों के जरिये भारत में डीजीटल भुक्तान को एक जनांदोलन बनाने के पहल पूरे देश में उसका स्वागत हुआ है और ये खुशी के बात है कि अब तक डीजीटल योजना के तहट दस लाग लोगों को ते इनाम मिल चुका है पचास हजार से ज़्यादा वैपारियों के इनाम मिल चुका है और करीब करीब डेड़ सो करोड से भी ज़्यादा रकम इस इनाम में इस महाम अभियान को आगे बढ़ाने वाले लोगों के मिला है इस योजना के तहट सो से ज़्यादा ग्राह के यह हैं जिनको एक एक लाग रुपर के इनाम मिला है चार हजार से ज़्यादा व्यापारी वो हैं जिनको पचास पचास हजार रुपर के इनाम मिले हैं किसान हो व्यापारी हो छोटे उद्यमी हो पेशेवर हो घरिलू महिलाएं हो विद्यार्थी हो हर कोई इसमें बढ़ चड़ करके हिस्सा ले रहा है उनको लाब भी मिल रहा है जब मैंने उसका एनालिसिस पूछा कभी देखिए सिर्ब नवजवानी आते हैं कि बड़ी आयू संतोज जिने हर्ष्ट जताते हुए नरेंद्र मोदी एपर लिखा है कि उन्हें लकी ग्रहा के उजना के जहत एक हजार रुपय का रिवार्ड मिला लेकिन सबसे बड़ी बात जो उन्होंने लिखी है जो मुझे लगता है कि मुझे शैर करना चाहिए उन्होंने कहा कि तो मुझे लगा कि जो मुझे इनाम मिला है शायद इसका हक इस गरीब बृद्ध मा का है तो मैंने हजार रुपया उसी को दे दिये हैं मुझे इतना संतोष मिला संतोष जी आपका नाम और आपका काम हम सब को संतोष दे रहा है आपने बहुत बड़ा प्रेरक काम किया दि दिजिटल कारोबार से जुड़ गए और सरकार की जो लखी ग्रहा की योजना थी उनमें एक लाख रुपे के नाम मिल गया अब आज वो कार चलाते हैं लेकिन एक प्रकार से इस योजना के एमबेसरेडर बन गए हैं सभी पैसेंजरों को पूरा समय यह डिजिटल क्या ग्या आते रहते हैं और उको भी प्रोथसाइद करते हैं महराश्टर से एक युवां साथी पूजा नेमाड़े जो पीजी की छात्रा है उन्होंने भी रूपे कार्ड इवलेट का क्योग अपने परिवार में कैसे हो रहा है और इसको करने में कितना आनंद आ रहा है इसका अपन अपने मीशन मोड में ले लिया है और वो भी औरों को इस काम के लिए लगा रही है मैं देश्वासियों से देश के युवकों से खास करके और इस लकी ग्राहक योजना या तो डीजी धन व्यापार योजना उन्हें जो इनाम मिला है उनसे मैं आगरे करूंगा कि आप स्व किजिए आप इसको आगे बढ़ाइए और ये काम एक प्रकार से ब्रस्टाचार और काले धन की खिलाब जो लड़ाई है इसमें बहुत बड़ा एहम भूमिका है इसकी इस काम में जुड़ेवे हर कोई मेरी दृष्टी से देश में एक नई एंटी करप्शन कैडर है एक प जना सौ दिन जब पूरे होंगे 14 एपरील डाक्टर बाबा साब आमवेड करकी जन्म जेनती का परवह है यादगार दिवस है 14 एपरील को एक बहुत बड़ा करोड़ों रुपियों के प्राइस का ड्रो होने वाला है अभी करीब 40-45 दिन बचे हैं बाबा साब आमवेड कर को याद रखते हुए कि आप एक काम कर सकते हैं अभी अभी बाबस आमवेड करकी 125 फी जन्ती गई है उनका स्मरन करते हुए हैं आप भी कम से कम 125 लोगों को बीम एप डाउनलोड करना क्या सिखाएं उससे लेंदेन कैसे होती हैं वो सिखाएं और खास करके अपने आसपास के छोटे-छोटे व्यापारियों को सिखाएं इस बार की बाबा साब अमवेड करकी जैन्ती और भीम एप इसको विशेस महत्वत है और इसलिए मैं कहना चाहूंगा डक्टर बाबा साब ने रखी नीव को हमें मजबुत बनाना है गरगर जाकर सब को जोड़कर 125 करोड हां हो तक भीम एप पहुंचाना है पिछले दो-तिन महने से यह जो मुमयम चला है उसका असर यह है कि कई टाउन से कई गाउं कई शहरों में बहुती सफलता प्राप्त हुई है मेरे पहरे देशवासियों हमारे देश की अर्थ बवस्ता के मूल में क्रिशी का बहुत बड़ा योगदान है गाउं की आर्थिक ताकत देश की आर्थिक गति को ताकत देती है मैं आज एक भावत खुशी की बात आपको कहना चाहता हूं हमारे किसान भाईयों बहनों ने कड़ी महनत करके अन्न के भंडार भर दिये हैं हमारे देश में किसानों के परिस्त्रम से इस वर् रेकोड अनुत्पादन हुआ है सारे संकेत यही कह रहे हैं कि हमारे किसानों ने पुराने सारे रेकोड तोड़ दिये हैं खेतों में इस बार फसल ऐसी लहराई हैं हर रोज लगने लगा जैसे पौंगल और बैसा की आज ही मनाई हैं इस वर्ष देश में लगभग 2700 लाग टन से भी जादा खाद्यान का उत्पादन हुआ है हमारे किसानों के नाम जो आखरी रेकोड अंकित हुआ था उससे भी यह 8% जादा है तो यह अपने आप में अभुत पुर्वसिद्धी है मैं विशे इस रुप से देश के किसानों का धन्यवाद करना चाहता हू किसानों का धन्यवाद इसलिए भी करना चाहता हूँ कि वे परंपरागत फसलों के साथ साथ देश के गरीब को ध्यान में रखते हुए अलग-अलग दालों की भी खेती करें क्योंकि दाल से ही सबसे ज़्यादा प्रोटीन गरीब को प्राप्त होता है मुझे खुशी है कि मेरे देश के किसानों ने गरीबों की आवाज सुनी और करीब-करीब 290 लाख हेक्टर धर्ती पे भिन्द-भिन्द दालों की खेती की ये सिरफ दाल का उत्पादन नहीं है किसानों के द्वारा हुई मेरे देश के गरीबों की सबसे बड़ी सेवा है मेरी एक प्रार्थरा को मेरी एक विन्द्द को मेरे देश के किसानों ने जिस पकार से सर आँखों पर बिठा करके महनत की और दालों का रेकॉर्ड उत्पा प्रकार से हर कोई किसे ने किसी रूप में स्वच्चता के सबंद में जागरूक ब्याहवार करता नजर आ रहा है सरकार निरंतर प्रयास कर रही है पिछले दिनों वाटर एंड सेनिटेशन का जो हमारा भारत सरकार का मंत्राले है हमारे सचीव के नेतरूत्व में 23 राज्य सरकारों के वरिष्ट अधिकारियों का एक कारकम तेलंगना में हुआ और तेलंगना राज्य के वारंगल में सिरफ बंद कमरे में सेमिनार नहीं प्रत्यक्ष स्वच्थता के काम का महत्व क्या है उसको प्रयूक करके करना 17-18 फरवरी को हैधराबाद में टॉयलेट पीट एम्टिंग एक्साइज का अवेजन किया छे घर के टॉयलेट पीट्स खाली करके उसके सफाई की गई और अधिकारियों ने स्वयम ने दिखाया कि टॉयलेट के उप्योग हो चुके गड़ों को उसे खाली कर पुनः प्रयूग में लाया जा सकता है उन्होंने यह भी दिखाया कि यह नई टेक्निक के सवचाले कितने सुविधा जनक हैं और इन्हें खाली करने में सफाई को लेकर के कोई असुविधा महसूस नहीं होती है कोई संकोच नहीं होता है जो psychological barrier होता है भो भी आड़े नहीं आता है और हम भी और सामाने सफाई करते हैं वैसे ही एक टॉइलेट के गड़े साप कर सकते हैं और इस प्रयास का प्रणाम हुआ देश के मिडिया ने इसको बहुत प्रचारिद भी किया उसको महत्व भी दिया और स्वाभावी है जब एक I.S. अफसर खुद टॉइलेट के गड़े को सफाई करता हो तो देश का ध्यान जाना पहुत स्वाभावी है और ये जो टॉइलेट पीट की सफाई है और उसमें से जो जिसे आप हम कुडा कच्रा मानते हैं लेकिन खाद की दुरुष्टी से देखे तो ये प्रकार से ये काला सोना होता है वेश से वेल्थ क्या होती है ये हम देख सकते हैं और ये सिद्ध हो चुका है च्छ सदस्य परिवार के लिए एक्स्टेंडर्ड ट्वीन पीट टॉइलेट ये मॉडल लगबग पांच वर्स में भर जाता है इसके बाद कच्रे को आसानी से दूर कर दूसरे पीट में रीडारेक किया जा सकता है छे बार महनों में पीट में जहमा कच्रा पूरी तरह से डीकंपोज हो जाता है ये डीकंपोज कच्रा हैंडल करने में बहुत ही सुरक्षित होता है और खाद की द्रश्टी से अत्यनत महत्वपण खाद नपीके किसान भड़ी भाती नपीके से परिचेत है नाइट्रोजन फोस्परस पोटिशम ये पोशक तत्वों से पुनो होता है और यह क्रिशिक शेत्र में भहुत ही उत्तम खाद माना जाता है जिस प्रकार से सरकार ने ये इनिसिटिव लिया है और होमें भी बहुत इनिसिटिव ऐसे प्रहुक किये होंगे और अब तो दुर्दशन में इतनी उजागर होगी उतना लाब होगा सरकार में भी अलग-अलग डिपार्टमेंट स्वच्छता पखवाड़ा रेगुलर मनाते हैं मार्च महने के प्रथम पखवाड़े में महिला और बाल विकास मंत्राले उनके साथ जन जाती विकास मंत्राले ट्राइबल एफरस मिनि मंत्राले और मिनिस्ट्री वाटर रिसोर्स रिवर डवल्मेंट एंड गंगा रिज्यूवे नेशन यह मंत्राले भी मार्च के आखरी दो सब्ता स्वच्छता अभियान को आगे बढ़ाने वाला है हम जानते हैं हमारा देश का कोई भी नागरीक जब भी कुछ अच्छा कर करता है तो पुरा देश एक नई उर्जा का अनुभाव करता है आत्मेविश्वास को बढ़ाता है रियो पैरालेंपिक में हमारे दिव्यांग ख्यलाडियों ने जो प्रदर्शन किया हम सब ने उसका स्वागत किया था इसी महने आयोजीत ब्लाइंड टी ट्विंटी वर् चेंपियन बन करके देश का गवरो बढ़ाया मैं एक बार फिर से टीम के सभी खिलाडियों को बढ़ाई देश को हमारे इन दिव्यांग साथियों की उपलब्दी पर गर्व है मैं हमेशा मानता हूं कि दिव्यांग भाइभेन सामर्थवान होते हैं ग्रड़ निश्चई ह होते हैं सासिक होते हैं संकल्पवान होते हैं हर पल हमें उनसे कुछ से कुछ सिखने को मिल सकता है बाठ चाय खेल की हो या अंत्रीक्ष विज्ञान की हमारे देश की महलाएं किसी से पीछे नहीं है कदम से कदम मिला करके आगे बढ़ रही है और अपने उपलब्दियों से देश का नाम रोशन कर रही है पिछले कुछ दिनों में एक शाही रगबी सेवन्स ट्रॉफी हमारी महला खिलाडियों ने सिल्वर मेडल जीता उन सभी खिलाडियों को मेरी धेर सारी बधाईया आठ मार्च पुराविश्व महला दिवस मनाता है भारत में भी बेटियों को महत्पत देने परिवार और समाज में उनके प्रति जागुरुकता बढ़ें सब्वेंद्रस्थता बढ़ें बेटी बढ़ाओ यह अंदोलन तेज ग्युति सागे बढ़ रहा है आज ये सिरफ सरकारी कारकम नहीं रहा है एक सामाजिक सम्वेद्रना का लोग शिक्षा का भ आनन्द मुद्य पर लोगों को सोचने पर मजबूर किया है और बर्सों से चली आ रही पुराने रित्रिवाजों के प्रती लोगों की सोच में बढ़लाव लाया है जब यह समाचार मिलते हैं कि बेटी के जन पर उत्सव मनाया गया इतना आनन्द आता है एक प्रकार से बेट बाल विभाह पर रोक लगाई अब तक करीब 175 से ज्यादा बाल विभाह रोके जा चुके हैं जीला प्रसासने सुकन्या समुरुद्धी योजना के अंतरगत करीब करीब 55,000 से ज्यादा बेटियों के बैंक एकाउंट खोले हैं जमु कश्मीर के कठवा जिले में कन्वर्ज के साथ साथ जीला प्रसासन द्वारा अनात बच्चियों को गोड़ लेना उनकी स्विक्षा सुनिश्रित करना इसके भरपूर प्रयास हो रहे हैं मद्यप्रदेश में हर गर दस्तक के कारकम अंतरगत गाउं गाउं गर गर बेटियों की स्विक्षा के लिए अभियान चला करके जिन बालुकाओं का ड्रपाउट हुआ था उनको पुनह स्कूल में भरती कराना फिर से पढ़ने के लिए प्रेजित करने का अभियान चलाया है कहने का तात पर यह है कि बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ इस आंदोलन ने भी अनेक रूप धारण किये हैं पूरा अच्छी निशानी मानता हूं जब हम आठ मार्च को महिला दिवस मनाने वाले हैं तब हमारा यह की भाव है महिला वो शक्ती है शशक्त है वो भारत की नारी है ना ज्यादा में ना कम में वो सम्मे बराबर की अधिकारी है मेरे पेरे देशवाशियों आप सबको मन की बात मैं समय पर कुछ नगुछ समवाद करने का उसर मिलता है आप भी शकृता के साथ जूड़ते रहते हैं आप से मुझे बहुत कुछ जानने को मिलता है धरती पर क्या चल रहा है गाउं गरीब के मन में क्या चल रहा है वो मु मुगदान के लिए में आपका बहुत आभारी हो बहुत बहुत धन्यवाद